नागपुर मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिलाने का झांसा देकर ठगी किए जाने का मामला सामने आया है। सीताबर्डी पुलिस ने आरोपी नरेंद्र लक्ष्मण इंगले गुलमोहर अपार्टमेंट टेकानाका को गिरफ्तार कर जांच आरंभ की है। इंगले द्वारा कई लोगों को शिकार बनाए जाने का भी पता चला है। उससे पूछताछ में इसका खुलासा हो सकता है।
मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस को इंगले के कार्यालय से डायरी मिली है। इसमें कई लोगों के नाम तथा करोड़ों रुपए की राशि लिखी हुई है। इससे इंगले के काफी वक्त से एमबीबीएस में दाखिला दिलाने की एजेंसी चलाने का संदेह होता है। केस की बारीकी से जांच करने पर चौंकाने वाले खुलासे हो सकते हैं। इंगले काफी समय से ठगी में लिप्त है। वह सीताबर्डी के राहुल मार्केट में वर्ल्ड ग्रुप ऑफ सर्विसेज के नाम से कार्यालय चलाता था। यहाँ से ही लोगों को झांसा देता था। यवतमाल निवासी सुनील नागपुरे की बेटी को एमबीबीएस में दाखिला लेना था। उन्हें इंगले के एमबीबीएस काउंसलिंग सेंटर का पता चला। नागपुरे ने इंगले से संपर्क किया। उसके कार्यालय में पहुंचने पर इंगले ने उनकी बेटी को मैनेजमेंट कोटे में पुणे में सिम्बायोसिस कॉलेज अथवा मैगी कॉलेज में दाखिला दिलाने का झांसा दिया। उन्हें नागपुरे से कहा कि उन्हें कॉलेज की फीस के साथ से उसे 10 लाख रुपए डोनेशन के तौर पर देने होंगे। उसने पुनः 26 नवंबर को नागपुर को अपने कार्यालय में बुलाया। दत्ता मेघे कॉलेज में मैनेजमेंट कोटे के तहत दाखिला देने का वादा किया। डोनेशन के तौर पर 10 लाख रुपए मांगे। उसने कॉलेज की फीस के तौर पर 50 से 60 लाख रुपए खर्च का आना बताया। इंगले ने नागपुरे से कहा कि यदि कॉलेज जाकर उसका नाम बताकर दाखिले के संबंध में पूछताछ करोगे तो दाखिला नहीं मिलेगा। इससे नागपुरे को संदेह हुआ। उनके पड़ताल करने पर इंगले के अन्य लोगों से भी ठगी किए जाने का खुलासा हुआ। इंगले ने नागपुरे को एडवांस के तौर पर एक से दो लाख रुपए मांगे। इसी बीच नागपुरे को मैनेजमेंट कोटे का दाखिला बंद होने का पता चला। इसके बावजूद बेटी के नागपुरे ने क्राइम ब्रांच के डीसीपी चिन्मय पंडित से प्रकरण की शिकायत की। पंडित के निर्देश पर हफ्ता वसूली निरोधक दल ने इंगले को हिरासत में लेकर सीताबर्डी थाने में धोखाधड़ी का मामला दर्ज कराया। इंगले को 2 दिसंबर तक हिरासत में लिया गया है, जबकि इंगले ने इसके पहले भी किसको धोखाधड़ी का शिकार बनाया है, इसकी जांच सीताबर्डी पुलिस विभाग कर रहा है।